हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ नीलमकर्ग और मेरे किचन में आप सभी का स्वागत आज मैं आपके साथ बच्चों के लिए टिफिन रेसिपी शेयर करने वाले पनीर का पराथा बनाएंगे शुरू करते हैं टिफिन बॉक्स की रेसिपी चलिए फ्लैंड शुरू करते हैं हैल्द सब्सद्वाट करते हैं इसमें मैंने वान फूर टीस्पून से नमक एड़ कर दिया है और वान फूर टीस्पून इसमें लाल मिश पाउडरर एड़ करेंगे क्योंकि बच्चों के लिए बनाने तो बिल्कुल भी तीछा नहीं बनाएंगे और वान-फूर टीस्पून ही मै कर लेंगे तो इस स्टफिंग आप देख सकते हैं पराटे के लिए रेडी हो चुकी है तो यहाँ पर मैंने एक लोई ले लिए है तो मैंने डो पहले से ही रेडी करके रखा हुआ है थोड़ा से इसको बेल लेंगे और इसमें ऐल अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर मैं देशी गी का यूज कर रही हूँ क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हैल्दी साथ टिफिन तैयार करेंगे तो आप जो भी कुकिंग और खाना पसंद करते हैं उसमें इसको बना स स्टफिंग फिल कर दिया है तो पनीर को अच्छे से फिल कर लेंगे और इसको हम इस तरीके से उठाते हुए जैसे नॉर्मल सब पराटा बनाते हैं ऐसे ही इसको तयार कर लेंगे और इसको थोड़ा सा सूखे आटे में कोट कर लेंगे और इसको सिम्पल बेल लेंगे तो इसको हलके आतों से प्रैस करते हुए, इसे हम बेल के तयार कर लेंगे, तो आप देख सकते हैं, मैंने बेल लिया है, तो तब भी हमारा गरम होच चुका है, तो इसमेना थोड़ा सा गी अपलाई कर दिया है, बेल आ हुआ है, इसमें पनीर का पराथा अट करेंगे, और ए जब तक इस पर golden color आज़े तब तक इसको चार उतफ से गुमाते हुए हम सेक लेंगे और आप देख सकते हैं कि इतना जाधा बढ़िया पनीर का पराटा बनकर तयार हो गया है तो second को भी same method same बनाकर तयार कर लेंगे तो सभी पनीर के पराटे बनकर हमारे तयार हो गया है और आप देखी सकते हैं कितने जाधा बढ़िया बने हुए है पराटे को मैंने इस तरीके से कट कर दिया है तो लंच बॉक्स में आज मैंने थोड़ा सा तर्बूज रखा हुआ था तो इसको भी मैंने कट कर रख दिया है बच्चों को बहुत ही जाधा पसंद आता है सुइँछ फैसे में एक-dew पीससी सलाइसीज कीरे के रख दिया है फोड़ा सा मैने रख भी सालोगे से त्यार करे हैं इस तरीके से सब चीजों के साथ बहुत ही जादा पसंद आता है तो आप देख सकते हैं हेल्थी सर्टीफिट बनकर हमारा त्यार हो गया है आई हो पास का वीडियो आप सभी को पसंद आएगा वीडियो को लाइक करें और फैमली और फ्रेंड में शेयर करें एक रेसिपी से जोड़ कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं थांक्यू